जय हिंद to all my respected aspirants on behalf of Goyala classes मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। और जैसे कि आप जानते हैं, उत्तराखंड के लिए हम डेली एक न्यूज़ लाते हैं जिसका एंगल 360 डिग्री होता है। क्यों होता है? क्योंकि उससे जुड़ी हुई बातें भी हम कवर करते हैं, क्योंकि एग्जाम में वही आता है, राइट। तो देखिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले देखते हैं एक जो हीजल साहब हैं, जो वेस्टर्न फिलोसफर रह चुके हैं, बहुत बढ़िया बात करते हैं कि only through the realise realisation of great goals a person reveals his strong character. यानी कि जब तक आपकी ज़िंदगी में कोई उद्देश्य नहीं होगा, चुनौतीपूर्ण उद्देश्य नहीं होगा, तब तक आप अपनी काबिलियत नहीं जान सकते। तो आपने क्या करना है, एक उद्देश्य निर्धारित करना है, और वो भी चुनौतीपूर्ण, राइट। आ ही रहा है नज़दीक उत्तराखंड पीसीएस हायर लोअर दोनों, राइट। तो शुरू हो जाना है, राइट, पूरी तैयारी में जोश के साथ। तो आगे बढ़ते हैं, न्यूज़ लेते हैं। न्यूज़ क्या है कि हमारे जो स्पोर्ट्स पर्सन हैं उनको एक आरक्षण दिया जाएगा। ये कहा है स्पोर्ट्स की जो मिनिस्टर है हमारे उत्तराखंड की, जो है रेखा आर्या जी, उनके द्वारा ये कहा गया है। और ये जो आरक्षण दिया जाएगा ये एक हॉरिजॉन्टल आरक्षण होगा। मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, अगर आप मेरे कुछ पिछले वीडियोस में देखेंगे तो जो हॉरिजॉन्टल आरक्षण होता है वो क्या होता है, तो यहाँ याद रखेंगे हॉरिजॉन्टल आरक्षण दिया गया है स्पोर्ट्स पर्सन को जो राज्य स्तर पे खेलेंगे, जो राज्य स्तर के होंगे, ठीक है। तो ये बात अच्छी तरह याद रखेंगे। तो ये बात आप देख पा रहे होंगे खेल मंत्री रेखा आर्या जी। और यहाँ पर याद रखेंगे जो हमारे जो डायरेक्टर हैं स्पोर्ट्स के जितेंद्र सोनकर, उन्होंने कहा है जो व्यक्ति अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोई मेडल लाता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, तो उसको तो सीधा आपको सरकारी नौकरी दे दी जाएगी, वो भी चौवन सौ के ग्रेड पे पे, 5400 के ग्रेड पे पे, जो एक काफ़ी अच्छा पद होता है। और देखिए नीचे आपको क्या दिख रहा है, सेवनटीन्थ और ट्वेंटी सेवन्थ, इसका क्या संबंध है और ये न्यूज़ से क्यों जुड़ा हुआ है? क्योंकि मैं हमेशा क्या करता हूँ, एक लिंकिंग करने कराने की कोशिश करता हूँ। अगर आप ऐसा देखेंगे, जैसे आपको पता है उत्तराखंड आपका सत्ताईसवां राज्य है, वैसे ही हरियाणा, हरियाणा आपका सत्रहवां राज्य है, ये बात याद रखेंगे। अब उत्तराखंड ये दूसरा राज्य बनेगा जो ऐसा राज्य है, बनेगा, माफ कीजिएगा, उत्तराखंड दूसरा ऐसा राज्य बनेगा जो अपने लोगों को, अपने लोगों मतलब जो उत्तराखंड के हैं, जो अंतर्राष्ट्रीय, माफ कीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे मेडल लाते हैं, उनको डायरेक्ट नौकरी देगा, और वो भी चौवन सौ ग्रेड पे पे। यानी कि पहला कौन है, वो है हरियाणा। हरियाणा में ये जो स्पोर्ट्स पर्सन के लिए ये जो फैसिलिटी है वो ऑलरेडी हरियाणा में है, उत्तराखंड दूसरा राज्य बनेगा। ये बात याद रखेंगे। तो यहाँ से क्या सीखे, हरियाणा सत्रहवां राज्य है हमारा जो 1966 में बना। कब बना? 1966। और सत्ताईसवां राज्य कौन सा है? उत्तराखंड, जो कब बना? 2009 नवंबर 2000 को। ये बात याद रखेंगे। देखिए अब जो ये बात की जा रही है इससे संबंधित जो है, अगर आप ध्यान देंगे तो एक अध्यादेश लाया जा रहा है, ऑर्डिनेंस लाया जा रहा है। ये जो कानून बनाया जाएगा ये अध्यादेश द्वारा बनाया जाएगा। अब हम देखेंगे कि अध्यादेश क्या होता है। अध्यादेश होता है जो एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर द्वारा लाया जाता है, यानी कि जो ज़्यादातर जो कानून बनाने का अधिकार होता है वो विधायिका के पास होता है, यानी कि लेजिस्लेटिव के पास होता है। परंतु आपको पता है जो सत्र होता है, चाहे वो केंद्र स्तर पे संसद हो, चाहे राज्य राज्य स्तर पे विधानसभाएं हों, वहाँ पर वो हमेशा सत्र पे नहीं बैठे होते हैं। तो कभी सत्र में नहीं बैठे हैं तो अचानक कोई कानून चाहिए तो उसका एक निवारण दिया गया है, वो है अध्यादेश, जो एक कार्यपालिका द्वारा लाया जाता है। कार्यपालिका का यहाँ क्या तात्पर्य है? डीएम साहब नहीं, डीएम साहब पुलिस वाले नहीं, वो भी नहीं। कौन है फिर ये कार्यपालिका का हिस्सा? वो है मंत्री। क्योंकि भारत में ऐसी पॉलिटी है जहाँ पर एक ही व्यक्ति विधायिका का भी भाग होता है और वही व्यक्ति कार्यपालिका का भी भाग होता है। कैसे? जो मंत्री होता है। अगर राज्य स्तर पर देखें तो मंत्री एक विधायक होता है जो वो कानूनी प्रक्रिया में भाग लेता है, और वहीं वो मंत्री होता है जो कार्यपालिका में भाग लेता है। और केंद्र स्तर पे सांसद, एक मंत्री सांसद भी होगा। जैसे हमारे अगर मैं उठाऊं गृह मंत्री अमित शाह जी, तो अमित शाह जी आपको पता है जो हैं एक सांसद भी हैं और कहीं ना कहीं वो एक मंत्री भी हैं, तो एग्जीक्यूटिव भी हैं वो। तो मंत्रियों द्वारा यानी कि मुख्यमंत्री और उनकी कैबिनेट अध्यादेश लाती है और उसके तहत ये जो भी बातें मैंने आपको बताई है, आरक्षण दिया जाएगा हॉरिजॉन्टल। अब ये बात याद रखेंगे, लाते तो चाहे केंद्र स्तर पे प्रधानमंत्री और उनकी कैबिनेट है या राज्य स्तर पे मुख्यमंत्री और उनकी कैबिनेट है, परंतु औपचारिक तौर पर इनको लाने का अधिकार होता है राज्य स्तर पे राज्यपाल के पास और केंद्र स्तर पे राष्ट्रपति के पास। अनुच्छेद 123 शक्ति देता है राष्ट्रपति को कि वो अध्यादेश ला सकते हैं, और अनुच्छेद 213 शक्ति देता है राज्यपाल को कि वो अध्यादेश ला सकते हैं राज्य स्तर पे। बस इतना याद रखेंगे कि चाहे लिखा है राष्ट्रपति अध्यादेश ला सकता है संवैधानिक तौर पर या राज्यपाल, परंतु ये चाहे वो राष्ट्रपति हो चाहे वो राज्यपाल हो, वो किसके हिसाब से चलते हैं? जो वहाँ की मंत्रिपरिषद होती है। केंद्र केंद्र स्तर पे प्रधानमंत्री और उनकी मंत्रिपरिषद और राज्य स्तर पे मुख्यमंत्री और उनकी मंत्रिपरिषद। तो मुझे उम्मीद है आप ये समझ पाए होंगे। और ये भी याद रखेंगे जो अध्यादेश होता है उसका जो अधिकतम काल, मतलब अधिकतम वो कितना समय तक कार्य कर सकता है, अधिकतम वो कार्य कर सकता है छः माह।
और छह हफ़्ते। अधिकतम कार्यकाल है ये अध्यादेश का। क्यों है? क्योंकि आपको पता है संविधान में कहा है कि भैया जो सत्र है, जो संसद का सत्र है, वो कम से कम जो है उसमें जो अंतराल अधिकतम आप रख सकते हो, छह महीने का रख सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं रख सकते। क्या कहा है संविधान में? एक नियम दे रखा है कि सत्र जो होते हैं उनका जो अंतराल है, जो इंटरवल है, वो मैक्सिमम अधिकतम कितना हो सकता है? छह माह का, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। तो इसीलिए छह माह तो ये सत्र का जुड़ जाता है अध्यादेश में। और जब पहला सत्र लगता है, जब पहली मीटिंग होती है, तो वहाँ से छह हफ़्ते का समय मिलता है अध्यादेश पे चर्चा करने के लिए, यानी कि अध्यादेश को छह माह के भीतर पारित करना होता है। अगर नहीं पारित हुआ तो वो क्या हो जाएगा? लैप्स हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो अधिकतम कितना है? छह माह छह हफ़्ते। और इस दौरान अध्यादेश जो भी काम करता है वो एक कानून की भूमिका ही मानी जाएगी, ऐसा नहीं कि उसको कानून नहीं माना जाएगा, राइट। अध्यादेश जब अपने जीवन काल में है, यानी कि मान लीजिए बाद में वो पारित नहीं हो पाया तो लैप्स हो गया, पर जितना भी उसने छह माह छह हफ़्ते काम किया वो एक वैलिड होता है, ठीक है, ये बात याद रखेंगे। देखिए <coughs> अब मैंने यहाँ पर ये आप पिक्चर देख रहे हो, मैंने क्यों पिक्चर लेके आया हूँ। यहाँ पर ये जो व्यक्ति हैं, कभी भी आप डालेंगे लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग, तो लॉर्ड कैनिंग कुछ ऐसे ही दिखते थे। तो ये लॉर्ड कैनिंग है और उनसे जुड़ा हुआ एक अधिनियम आपको दिख रहा है अठारह सौ इकसठ। आपको पता होना चाहिए लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ छप्पन में भारत में आ गए थे और अठारह सौ बासठ तक भारत में रहे। अठारह सौ छप्पन में आए थे, अठारह सौ बासठ तक भारत में रहे और ये भारत के पहले वाइसरॉय बने, पहले वाइसरॉय बने। देखिए वाइसरॉय ये बन गए थे अठारह सौ सत्तावन वाले अधिनियम, माफ कीजिएगा अठारह सौ अट्ठावन वाले अधिनियम से ही क्या बन गए थे वाइसरॉय। और एक ही वर्ष बाद यानी कि अठारह सौ उनसठ में इन्होंने एक अधिनियम पारित किया अपने लेवल पे, मतलब एक अपने ऑर्डर से, एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से इन्होंने अध्यादेश को जारी किया था। कब? 1859 में, एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से, मतलब अपने एक जो शक्ति थी इनके पास उसके हिसाब से इन्होंने एक अध्यादेश शुरू कर दिया था भारत में, जिसको कानूनी अधिकार कब मिला? 1861 के अधिनियम से। 1861 का जो ये काउंसिल है, जो इसको एक कानूनी दर्जा मिलता है, जो एक विधायिका का दर्जा मिलता है, अधिनियम का दर्जा मिलता है, मतलब अधिनियम का सहयोग मिलता है किसे? अध्यादेश को, वो मिलता है इंडियन काउंसिल एक्ट 1861। हालाँकि 1859 में वो लाया जा चुका था लॉर्ड कैनिंग द्वारा, राइट। तो ये बात याद रखेंगे अध्यादेश के बारे में। तो देखिए जो भी मैंने आपको बताया याद रखेगा। देखिए ऐसे ही पढ़ना होता है, क्वेश्चन यहीं से आते हैं, ठीक है। प्रयास कोर्स बहुत जल्द आपको मिलने वाला है, वो फ्री में रहेगा, आपको पूरा उत्तराखंड पढ़ाया जाएगा एमसीक्यू फॉर्मेट में। जैसे प्रश्न आते हैं एग्जाम में वैसे ही प्रश्न बनाए जा रहे हैं टीम द्वारा, और जिससे कि आपका पूरा सिलेबस कवर किया जाएगा। और आपको ये भी इस, इस, इस तरह से भी तैयार किया जाएगा कि आप पहले ही फैमिलियर हो जाएं कि क्वेश्चन कैसे आते हैं, राइट। तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, डोंट वरी। और जो test series हैं, जो अपर है, जो लोअर है, उसकी test series पड़ेगी आपको ओनली 999 की इंडिविजुअली। अगर आप दोनों को कॉम्बो प्राइस लेते हैं तो it will cost you only 1499, right. और test series जरूर लेनी है, तभी पता चलता है हमारा लेवल क्या है, राइट।
तो यहाँ से हमारे जो Telegram channel है आप देख पा रहे होंगे, Telegram channel पे आप ज्वाइन करिए, क्योंकि यहाँ पर हमारे डेली अपडेट्स आते हैं, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो रही है और मैगजीन पे काम किया जा रहा है, खासकर उत्तराखंड के लिए भी। तो जो मैगजीन्स हम अपलोड करेंगे यहाँ पर, आप उसे डाउनलोड जरूर करिएगा, ठीक है। तो इस Telegram channel पे आपने लॉगिन करना है। तो मुझे उम्मीद है ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। जय हिंद।